Jamia Millia Islamia B.Ed general abilities का जो इस बार पेपर होना है, यानी बीएड इस बार 2020 में, मैं उसके बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप उस पेपर की तैयारी किस तरीके से करें या फिर पेपर देने से पहले पहले आपको क्या कुछ जानना चाहिए। अगर हम बात करें बीएड जनरल एबिलिटीज़ के बारे में तो सिंपली इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि वहाँ पे कितना सीट्स है, रिजर्वेशन पॉलिसीज़ के बारे में यानी कैटेगरी वाइज आपको रिजर्वेशन पॉलिसीज़ रहेगा, फी स्ट्रक्चर के बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी क्वालिफिकेशन यानी आपके पास कौन कौन सा सर्टिफिकेट होना चाहिए जिससे कि आपका वहाँ पे एडमिशन मिल पाए। दूसरा ये कि डिटेल में हम आपको सिलेबस के बारे में बताएंगे, यानी कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़कर जाना है मैं उसके बारे में बताऊंगा, किस डेट में आपका एंट्रेंस टेस्ट डेट होगा, कब आपका रिजल्ट आएगा और एडमिट कार्ड किस डेट में आपका आना है, उस उस सारी चीज़ें इस वीडियो में हम बताएंगे। दूसरा ये कि प्रीवियस ईयर का जो कट ऑफ लिस्ट गया था मैं उस उसके बारे में भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप उससे आप सिंपली ये एनालाइज कर पाएंगे कि हाँ मुझे एटलीस्ट कितना मार्क्स लाना है ताकि हमारा जामिया में सिलेक्शन हो जाए, तो वो भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। And one more important thing is that कि हम आपको इसमें प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन एटलीस्ट टू से थ्री इयर्स का वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन होगा, वो भी हम देंगे ताकि आई होप आपका जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो पाए, आप ये एनालाइज कर पाएँ कि एटलीस्ट जामिया में किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है या फिर कैसे सोल्व करें ये। और दूसरा ये भी मैं ज़रूर कहूँगा, अगर बाई the way आपको क्वेश्चन या कोई भी इन्फॉर्मेशन में कोई क्वेरीज हो तो सिंपली आप मुझे मेल करिए, मैं मेल का रिस्पांस दूंगा। लेकिन हो सक मेरा भी शेड्यूल बिजी रहता है, लेकिन ये है कि अगर आप मेल करेंगे तो आई होप आपका हम इन्फॉर्मेशन दे पाएंगे। वैसे मैं जितना भी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो सब जामिया के ऑफिशियल वेबसाइट्स मैंने कलेक्ट किया। दूसरा ये कि अगर बाई the way आपको अलीगढ़, जामिया, जेएनयू के रिगार्डिंग मतलब एंट्रेंस के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन चाहिए, एलेवन से लेकर के या फिर बैचलर यूजी पीजी से लेकर एमफिल तक या पीएचडी तक का अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो श्योर मैं सिस्टमेटिक में मैं आजकल वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो वो मैं देता रहता हूँ, तो इसलिए मैं कहूँगा आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपके जानने वाले भी, भी फॉर्म भरे हैं यानी आपके रिलेशन में या कोई भी, तो उस उन्हें भी शेयर करिए, बताइए, ये आपका राइट है। दूसरा ये कि अगर बाई the way आपको कोई चीज़ें ना समझ में आए तो सिंपली मुझे मेल करिए। और उसके बाद अब हम चलिए आपको हम सिस्टमेटिक में मैं आपको बताते हैं कि जामिया में आपके लिए क्या कुछ है।
Jamia Millia Islamia में बीएड जनरल एबिलिटीज यानी बीएड की अगर हम बात करें रिजर्वेशन पॉलिसीज़ का, तो सिंपली जो मुस्लिम माइनॉरिटी स्टूडेंट्स है यानी मुस्लिम कोटा के स्टूडेंट्स हैं उनका तीस परसेंट का रिजर्वेशन है, यानी मुस्लिम में जो जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट्स है उनका। और टेन परसेंट अगेन जो है वो रिजर्वेशन है मुस्लिम में जो गर्ल्स है, मुस्लिम गर्ल्स का। और अगेन टेन परसेंट जो रिजर्वेशन है वो मुस्लिम ओबीसी कैटेगरी का जो स्टूडेंट्स है उनका यहाँ पे टेन परसेंट का जामिया में रिजर्वेशन है, जो कि special minority education institution article thirty one के तहत है। और अगर हम बात करें सिंपली इसके अलावा रिजर्वेशन पॉलिसीज़ का, तो ये जो है वो <clears throat> वैसे अगर स्टूडेंट के अंदर कुछ डिसेबिलिटीज़ हो, मतलब अगर हम डिसेबिलिटीज़ की बात करें तो उनके अंदर ब्लाइंडनेस हो, लो विजन हो, इस टाइप से उन्होंने ट्वेंटी वन लिस्ट दे रखा है। इस टाइप से अगर उनके अंदर कोई प्रॉब्लम हो तो सिंपली उनको पाँच परसेंट का जामिया में रजिस्टर मिलेगा। और ये जो क्राइटेरिया है वो जनरल है, मतलब ये सभी के लिए है। लाइक अगर बात करें मुस्लिम का भी, नॉन मुस्लिम कैटेगरी का फॉर्म भरते हैं उनके लिए भी, अगर नॉन मुस्लिम में कोई स्टूडेंट्स अंदर स्टूडेंट्स के अंदर इस टाइप का कोई प्रॉब्लम है तो उनको भी पाँच परसेंट का जामिया में रजिस्ट्रेशन मिलेगा। और अब हम आगे रिजर्वेशन पॉलिसीज़ की बात करते हैं, जो जामिया में ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं उनका भी पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है। मतलब अगर जामिया से जिन्होंने इंटरमीडिएट फाइनल किया हो, बैचलर फाइनल किया हो, तो उनको भी यहाँ पे पाँच परसेंट का जामिया में रिजर्वेशन मिलता है। और अगेन ये जामिया की ओर से स्पेशल प्रोविजन, जो जम्मू एंड कश्मीर का स्टूडेंट्स है उनको भी पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है, ये जामिया की ओर से स्पेशल प्रोविजन है। और अब हम आगे अगर देखें रिजर्वेशन पॉलिसीज़ का, तो ये जो है वो वैसे स्टूडेंट जिन्होंने कोई ख़ास स्पेशल किया हो, आउटस्टैंडिंग की बात करें, मतलब सिंपली अगर हम बात करें इसमें तो स्टूडेंट मतलब बास्केटबॉल में, बॉक्सिंग में, क्रिकेट में, फुटबॉल में, हॉकी में एट्सेट्रा, ये सब, या फिर टेबल टेनिस में, वॉलीबॉल एंड रेसलिंग में, या तो उन्होंने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर अच्छा किया हो या स्टेट लेवल पे, तो उनको भी जामिया में पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा। और ये जो पॉलिसी मतलब स्पेशल मतलब हॉकी, शूटिंग, टेबल टेनिस की बात करें तो ये जनरल है, मतलब सभी स्टूडेंट्स के लिए, मुस्लिम नॉन मुस्लिम सभी के लिए है, इसलिए मैं पहले क्लियर कर दूँ। और आगे हम रिजर्वेशन पॉलिसीज़ की बात करें तो जो एनसीसी स्टूडेंट्स है, यानी जिन्होंने एनसीसी कंप्लीट किया हो, उनको भी यहाँ पे पाँच परसेंट का रिजर्वेशन है। यानी कि अब ये कैसे मिलेगा आपको, सिंपली आपके पास ए और सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर बी और सी सर्टिफिकेट होना चाहिए, देन आपको जामिया में पाँच परसेंट का रिजर्वेशन मिलेगा। और अगेन हम बात करें, ये भी है जनरल है, मतलब सभी के लिए है। अगर बाय द वे आपने टेन डेज स्पेशल कैंप किया हो या वन एन आई सी कैंप किया हो, दोनों का सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी टेन डेज स्पेशल कैंप का और वन एन आई सी कैंप का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो टू परसेंट का आपको रिजर्वेशन मिलेगा। या फिर टेन डेज स्पेशल कैंप या फिर रिपब्लिक डे कैंप आपके पास सर्टिफिकेट हो, देन आपको देन भी आपको टू परसेंट का जामिया में रिजर्वेशन मिलेगा। अब हम आगे बात करते हैं, ये बेसिकली रहा रिजर्वेशन पॉलिसीज़ का। <clears throat> बीएड की बात करें तो सिंपली जो जामिया में आपका क्या मतलब पेमेंट की बात करें जामिया में बीएड का, तो सिंपली आप बेहतर जानते हैं ये टू इयर्स का होता है और जो आपका वहाँ पे सीट्स है वो टोटल टू हंड्रेड सीट्स है। और देख रहे हैं ये स्टार लगा हुआ है, मतलब इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, मतलब हो सकता है कुछ ज़्यादा भी हो। सो ये स्टार में ऐसा लग रहा है कि फ्लेक्सिबिलिटी है और ज़्यादा भी हो सकता है। सो, आगे हम बात करते हैं जो ईयरली आपको पेमेंट करना होगा वो सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड आपको वन ईयर में पेमेंट करना होगा। और अगर हम बाय द वे एलिजिबिलिटी की बात करें सिंपली, तो सिंपली आप यानी क्वालिफिकेशन का, तो सिंपली आपने जहाँ से भी ट्वेल्थ फाइनल किए हैं वहाँ से एटलीस्ट आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, सॉरी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। फिफ्टी परसेंट मार्क्स है जहाँ से भी आपने ट्वेल्थ फाइनल किया है, फिफ्टी परसेंट है, देन आपका सिलेक्शन होगा, मतलब एंट्रेंस क्लियर करने के बाद। या फिर अगर आपने बैचलर, इवन बैचलर अगर आप कंप्लीट कर लिए हैं तो बैचलर में भी आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, देन आपका वहाँ पे सिलेक्शन हो पाएगा।
बीएड की बात करें वहाँ पे जामिया में, तो सिंपली अगर हम वहाँ पे सीट्स की बात करें, वैसे ये समझिए थोड़ा बीएड है क्या। बीएड एक टीचर प्रिपरेशन प्रोग्राम है जो कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल का है और उसमें स्टूडेंट्स सीनियर सेकेंडरी बेस पे ही उनका हो पाता है सिलेक्शन। सो सिंपली अभी वो उस बात पे हम ना भी ध्यान दें तो मैं अभी काम पे आ जाऊँ। आपको पहले ये बताऊँ कि वहाँ पे जो आपको क्वेश्चन जो रहेगा वो आपको 170 क्वेश्चन रहेगा और आपको जो जो टाइमिंग मिलेगा, टाइम का ड्यूरेशन मिलेगा, वो आपको टाइमिंग जो मिलेगा वो आपको थ्री आवर्स मिलेगा, यानी वन वन हंड्रेड एटी मिनट्स आपको टाइमिंग मिलेगा। और इसमें पासिंग मार्क्स भी है, यानी कि twenty five point five marks at least minimum होना चाहिए, तभी किसी का एडमिशन हो पाएगा। लेकिन यह कि ये तो कट ऑफ मैटर करेगा कि स्टार्टिंग कट ऑफ कितना जाता है, उसी हिसाब से सिलेक्शन होगा। और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, मतलब कि अगर बाई द वे आप सही में से, अगर बाई द वे आप कोई क्वेश्चन है जिसको गलत कर दिए तो सही में से zero point two five marks आपका डिडक्ट हो जाएगा। और अगर हम आगे बात करें कि क्या कुछ रहेगा, कैसा आपका क्वेश्चन रहेगा, तो सिंपली समझिए ये बड़ा ही सिंपल है। समझिए पहले आपका थर्टी मार्क्स का जो होगा वो इंटरव्यू रहेगा, पहले ये समझ लीजिए। और एंट्रेंस टेस्ट का जो आई मतलब जो क्वेश्चन जो रहेगा वो, क्योंकि इसलिए थ्री आवर्स है और वन हंड्रेड सेवेंटी क्वेश्चन है, तो यानी कि थर्टी मार्क्स जो अगेन जो होगा तब तो। और अगेन हम अगर हम बात करें यानी कि जनरल इंटेलिजेंस का बात करें तो वहाँ पे थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और टीचिंग एप्टीट्यूड से थर्टी मार्क्स का रहेगा। और अगेन सेक्शन सी में जो है, यानी तीन सेक्शन में रहेगा आपका क्वेश्चन, तीन नहीं चार सेक्शन में रहेगा आपका क्वेश्चन। अगर हम बात करें तो सिंपली सेक्शन वन में आपका थर्टी मार्क्स का जनरल इंटेलिजेंस, सेक्शन बी में टीचिंग एप्टीट्यूड, सी में करंट अफेयर्स रहेगा, एंड सेक्शन डी में जनरल नॉलेज के बारे में, जनरल नॉलेज में general science, general social science के बारे में, जनरल न्यूमेरिकल लैंग्वेज के बारे में आपको पढ़ना होगा। ये रहा डिटेल में, इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ से भी देख सकते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। सो, ये मतलब अब हम अगर जो क्वेश्चन देखेंगे, क्योंकि ये 2020 से इसका सिलेबस चेंज हो गया है, तो क्वेश्चन जो है मेरे पास एटीन का होगा और नाइनटीन का में भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दें ताकि आप उससे एनालाइज कर पाइएगा कि कैसे सोल्व करें। सो, अब हम आगे आपको कट ऑफ लिस्ट के बारे में, ये रहा बीएड का प्रीवियस ईयर का कट ऑफ लिस्ट। और जो फर्स्ट लिस्ट, जो फर्स्ट कट ऑफ गया था वो आपका ninety seven point seven five cut off गया था और मुस्लिम का ninety two point seven five गया था और मुस्लिम ओबीसी का सेवेंटी सेवन, मुस्लिम वुमेन का ninety two point five zero one, Jammu and Kashmir का एटी टू पॉइंट फाइव जीरो। ये बेसिकली फर्स्ट लिस्ट है और आगे आगे का पाँच से छः लिस्ट और भी है, तो उस लिस्ट से आप ये एनालाइज कर पाएंगे कि एटलीस्ट मुझे कितना मार्क्स लाना है ताकि हमारा सिलेक्शन हो जाए। सो सिंपली मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आगे का भी लिस्ट है आप खुद से देख लीजिएगा और ये सभी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप खुद भी देख सकते हैं। दूसरा ये मैं ज़रूर कहूँगा कि आपका एंट्रेंस किस डेट में होगा, अभी तक वो एंट्रेंस जो है वो सारा पोस्टपोन्ड हो रखा है, तो मैं ये कहूँगा कि आप एक तो जामिया का ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप अपडेटेड रहने की कोशिश करिए, और दूसरा ये कि इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही अपडेट आता है मैं आपको वीडियोज़ के थ्रू सारा इन्फॉर्मेशन बता दूंगा। और दूसरा ये कि अगर बाय द वे इसके अलावा कोई क्वेरीज हो, ना समझ में कोई प्रॉब्लम हो, तो प्लीज़ मुझे मेल करिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। मैं आपको, हो सकता है मुझे थोड़ा सा आपको टाइम लग जाए बताने में, लेकिन मैं श्योर आपको बता दूंगा, क्योंकि मेरा भी शेड्यूल आजकल बिजी चलता है इस वजह से। सो, मैं ज़रूर कहूँगा कि कोई भी क्वेरी जो सिंपली मेल करिए, मुझे टाइम थोड़ा सा लगेगा लेकिन मैं ज़रूर रिस्पॉन्स दूंगा। दूसरा ये कि अगर बाय द वे आपको कोई जानने वाला हो तो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करने के लिए कहिए, क्योंकि अभी जो लॉकडाउन चल रहा है इसमें मुझे ऐसे जहाँ तक लगता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को वो सटीक इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगा, मतलब किस डेट में उसका एंट्रेंस होना है, कब उसका रिजल्ट आएगा, शायद उससे ना पता चल पाए। इसलिए इस यूट्यूब चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this videos.